Question three, select the like terms in each polynomial if any. हमें लाइक टर्म्स देखने हैं, लिखना है अगर कोई पॉलिनोमियल में है तो। तो लाइक टर्म्स सबसे पहले क्या होता है, लाइक टर्म्स वो होते हैं जिन ऐसे टर्म्स जिनके वेरिएबल्स क्या हो, सेम हो। जैसे यहाँ पर देखिए a part seven x minus three x plus eight, यहाँ पर तीन टर्म्स हैं, ये एक, ये दूसरा, ये तीसरा, ठीक है। यहाँ पर दो टर्म देखिए, यहाँ पर दोनों ये दो टर्म है, इनके वेरिएबल है ना एक्स और एक्स, दोनों सेम सेम है। हमें कोई भी प्लस साइन माइनस साइन नहीं देखना है, हमें सिर्फ वेरिएबल देखना है। जिसके वेरिएबल सेम होंगे, एकदम मैच करेंगे, वही हमारा क्या होगा, लाइक टर्म्स होंगे। तो यहाँ पर लाइक टर्म्स क्या हो गया, लाइक टर्म्स क्या हो गए, एक हो गया सेवन एक्स और दूसरा हो गया माइनस थ्री एक्स। साइन भी लिखना है, ये हो गया सेवन एक्स और दूसरा माइनस थ्री एक्स। इसका दूसरा B part a plus b plus two a minus c, तो इसमें लाइक टर्म्स क्या होंगे, लाइक टर्म्स हो गए हमारे ए है, यहाँ बी, यहाँ पर टू ए। देखिए यहाँ पर दोनों वेरिएबल मैच हो रहे हैं, तो हमारा हो गया लाइक टर्म्स, एक ए हो गया और दूसरा क्या हो गया टू ए, ये हमारा लाइक टर्म्स हो गए। इसका C part a plus three b minus c plus five b, यहाँ पर ए, यहाँ पर थ्री बी, यहाँ माइनस सी, यहाँ पर फाइव बी, तो लाइक टर्म्स क्या हो गए, लाइक टर्म्स हमारे हो गए, एक हो गया थ्री बी और दूसरा हो गया फाइव बी। तो जिसके वेरिएबल्स मैच हो वही हमारा लाइक टर्म्स होगा। इसमें लाइक टर्म्स क्या होंगे, two x y, x y है, यहाँ एक्स जेड है, तो ये मैच नहीं हो रहा। यहाँ वाई जेड, यहाँ पर भी वाई जेड, यहाँ पर एक्स वाई, देखिए यहाँ एक्स वाई कहीं नहीं है, नहीं है, एक्स जेड कहीं नहीं है, वाई जेड वाई जेड है। तो हमारे लाइक टर्म्स हो गए, एक हो गया फोर वाई जेड और एक दूसरा हो गया एक माइनस वाई जेड। ये हमारे क्या हो गए लाइक टर्म्स। जो साइन लगा है आपको वही साइन लगाना है। इसी तरह से इसमें लाइक टर्म्स कौन कौन से होंगे, इसके लाइक टर्म्स कौन से होंगे ई पार्ट के, एम एन पावर टू, यहाँ पर क्या आ गया एम की पावर टू एन की पावर टू, ये दोनों नहीं है। लाइक टर्म्स का क्या होंगे इसमें, देखिए यहाँ पर m n square, m n square, m की पावर में वन है और एन की पावर में टू, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर एम की पावर में वन, एन की पावर में टू, हमें सिर्फ वेरिएबल चेक करना है। तो लाइक टर्म्स कौन कौन से हो गए, एक हो गया एम एन स्क्वायर और उसके साथ minus two m n square, ठीक है। और एक और लाइक टर्म्स है इसमें, दूसरा कौन सा है, n, m square n square, n की पावर में टू, एन की पावर में टू, यहाँ पर भी देखिए एम की पावर में टू, एन की पावर में टू, दूसरा हो गया six m square n square, ये हमारा आंसर है।
F two A B square, A की पावर में वन, बी की पावर में टू। देखिए यहाँ पर ए की पावर में वन कहीं दिख रहा है, हम्म, कहीं नहीं है, तो ये हमारा इसके साथ कोई है ही नहीं। Minus seven A square B, A की पावर में टू, ए की पावर में टू देखिए यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, बी की पावर में वन तो यहाँ पर है। तो लाइक टर्म्स कौन कौन से हो गए, लाइक टर्म्स हमारे हो गए minus seven A square B और eight A square B. Means आपका जो वेरिएबल पार्ट है, ये पार्ट जो है वो सेम होना चाहिए, हमें नंबर से मतलब नहीं है, साइन से मतलब नहीं है, बस हमारा जो वेरिएबल पार्ट है वो क्या है आपस में सेम होना चाहिए। यहाँ पर ए है की पावर में वन है, यहाँ पर देखिए सबके पावर में टू है, तो इसके साथ कोई है ही नहीं। अब यहाँ पर देखिए ए स्क्वायर, यहाँ पर बी के पावर में टू, यहाँ बी के पावर में दोनों में क्या है वन, तो ये हमारे लाइक टर्म्स हो गए। इसका जी पार्ट, पहले हम ब्रैकेट सॉल्व करेंगे। एट को जब ब्रैकेट सॉल्व करते हैं तो जो हमारा बाहर है उसको अंदर वाले नंबर से, नंबर अंदर में जो भी लिखा है उसे मल्टीप्लाई करते हैं। तो एट आर, एट प्लस बीच में तो प्लस साइन लगाएंगे, एट को फिर एस से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस साइन बाहर लिख रहे हैं, थ्री को मल्टीप्लाई किया आर से, थ्री आर, फिर माइनस साइन, माइनस और प्लस क्या होता है, माइनस होता है, मल्टीप्लाई करते तो ये माइनस थ्री एस, फाइव को मल्टीप्लाई कीजिए फाइव आर, साइन के साथ मल्टीप्लाई करते हैं। देखिए यहाँ प्लस साइन था तो यहाँ पर सब में प्लस आएगा, यहाँ माइनस साइन था यहाँ पर साइन है ही नहीं तो क्या आएगा माइनस का। यहाँ प्लस और माइनस को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं, प्लस और माइनस को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमेशा हम क्या लिखते हैं, माइनस लिखते हैं। फाइव आर, अब प्लस फाइव को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा माइनस और फाइव एस। ठीक है, अब हम अरेंज करेंगे। देखिए यहाँ पर आर है, यहाँ पर भी आर है, तो eight R minus three R, यहाँ एस है एट एस, यहाँ पर माइनस थ्री एस और एस हो गया। और कैसे यहाँ पर देखिए फाइव आर भी दिख रहा है, प्लस फाइव आर और यहाँ माइनस फाइव एस। तो हमारे लाइक टर्म्स क्या होंगे, अरेंज करने की जरूरत नहीं है, आप टर्म्स छाट लीजिए। लाइक टर्म्स क्या क्या होंगे, R R R, eight R minus three R और फाइव आर. हमारे साइन से कोई मतलब नहीं है, प्लस माइनस साइन से मतलब नहीं है, हमारा टर्म सेम होना चाहिए। आर के साथ यहाँ पर एट लिखा है, आर के साथ माइनस थ्री और आर के साथ फाइव। और एक दूसरा लाइक टर्म्स क्या होंगे, दूसरे हो गए एंड एस वाला, eight S three S minus five S, ये हमारे आंसर्स है। ये तीनों के वेरिएबल क्या है, आर और इनके एस हैं।